लिए राज्य शासन ने इंतजाम कर लिया है। इंतजाम क्या कर लिया है कि नया रेट लिस्ट जारी किया गया है। नया रेट लिस्ट जारी किया है जिसके अनुसार सभी बस संचालकों को उसी रेट के हिसाब से यात्रियों से पैसा लेना है।
कोविड के समय जो गाड़ियों का किराया बढ़ा हुआ था, उसी के एवज में
के बुजुर्ग हैं उनके लिए भी एक निर्देश जारी किया गया है कि उनके लिए क्या निर्देश? राज्य शासन द्वारा सभी बस संचालकों द्वारा जो भी मनमानी किया जाता है किराए को लेकर, उस पर लगाम लगाने के लिए राज्य शासन ने इंतजाम कर लिया है। इंतजाम क्या कर लिया है कि नया रेट लिस्ट जारी किया गया है। नया रेट लिस्ट जारी किया है जिसके अनुसार सभी बस संचालकों को उसी रेट के हिसाब से यात्रियों से पैसा लेना है। अगर वो यात्रियों से इसके अतिरिक्त जो रेट लिस्ट जारी हुआ है उससे अधिक पैसा वसूलते हैं, उनसे अधिक किराया लेते हैं, तो उनके ऊपर आरटीओ विभाग द्वारा कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ही जो आरटीओ विभाग वाले हैं वो लगातार सभी ज़िलों में कम से कम 300 बस संचालित होते हैं, जाकर बसों पर रेट लिस्ट उन्हें दिया जा रहा है कि वो चस्पा करें और यात्रियों को भी जागरूक किया जा रहा है कि वो जो नया रेट लिस्ट जारी हुआ है उसके अनुसार ही किराया दें। अगर कोई बस चालक उससे अधिक लेता है तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। इस तरह की बातें सामने आ रही है। इस पर अधिक से बातचीत करने के लिए और क्या कुछ उसमें निर्देश जारी किया गया है, उसमें क्या-क्या पॉइंट है, मुख्य बिंदु हैं, उस पर बातचीत करने के लिए हम जो यहाँ के क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी हैं उनसे बातचीत करेंगे और उनसे बातचीत करके जानेंगे कि क्या कुछ निर्देश है। आपको बता दें कि ज़िले में तमाम लोकल बस भी है, लग्जरी बस भी है और रात में जो लग्जरी बस, अ, यूज़ होते हैं, जो एसी वाले बस होते हैं, जो संचालित किए जाते हैं, अलग-अलग ज़िले पहुँचती है वो बसें। तमाम राज्य के सभी जिलों में ये निर्देश जारी किया गया है कि सभी जिलों के जो बस स्टैंड हैं, जो आरटीओ विभाग है, उनके द्वारा जो नया रेट लिस्ट जारी किया गया है वो चस्पा करा दिया जाए जल्द से जल्द, जिसमें यात्री और चालकों के बीच कई बार ऐसा होता है कि रेट को लेकर बहस हो जाती है। तो तमाम सारी चीज़ों को देखते हुए ये नया आदेश जारी किया, किया गया है कि जो, अ, किराया, जो किराया देते हैं, जो यात्री हैं, उनके बीच भी एक अच्छा वातावरण बन सके और चालकों के बीच भी एक अच्छा वातावरण बन सके और जो मनमाही, मनमानी करते हैं बस चालक, उनके बीच पे लगाम आए। तो आइए बातचीत करते हैं परिवहन अधिकारी से और जानते हैं कि क्या कुछ विस्तार से निर्देश आए हैं। हमारे साथ सर है, सर बताएंगे कि राज्य शासन द्वारा जो निर्देश जारी किया गया है कि ज़िले के तमाम जितने भी बस चालक हैं उनके लिए निर्देश जारी किया है कि अब वो जो एक मनमानी जो वसूलते थे वो लोग किराया, अब वो नहीं कर पाएंगे। तो किस तरह का निर्देश आया सर शासन द्वारा?
शासन द्वारा किराया निर्धारण किया गया है। कोविड के बाद में जो इनकी मांग थी कि किराया में, किराया में और डीजल का कीमत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, इसमें इजाफा हुआ है, तो उनको मांग किया था चालीस परसेंट बढ़ाने के लिए। शासन द्वारा कुछ उसमें बढ़ोतरी करके लगभग पच्चीस परसेंट बढ़ाए हैं और उसी के तारतम्य में किराया निर्धारण होने के बाद में बीच बीच में क्या कोविड के समय जो गाड़ियों का किराया बढ़ा हुआ था, उसी के एवज में बढ़ा हुआ किराया ही वसूल रहे थे और हम लोग को मुख्यालय से निर्देशित किया गया कि जो किराया निर्धारण किया गया है उसी के तारतम्य में, उसी के अनुसार, उसी के रेट अनुसार वसूल किया जाए। और यदि इस तरह से कुछ शिकायत पाई जाती है तो उनके विरोध में जो कार्रवाई की जाती है वो नियमित कार्रवाई की जाती है।
सर, जैसे कोई बस चालक है और जो चस्पा किया जाएगा रेट वाला, अगर वो निकाल देता है और फिर भी उसके बाद वो नीचे से कहीं मनचाही वसूली कर रहा है, तो उसके लिए किस तरह से आप लोग सारी चीज़ें लगाएंगे?
बस स्टैंड में, सभी बस स्टैंड में चस्पा किया गया है किराया सूची का। उसके एवज में वो देख के समझ के उसको कौन सा गाड़ी से कहाँ से कहाँ तक जा रही थी, इसका यदि उन्हों-, उनके द्वारा हमको प्रदाय की जाती है तो हम उसको कार्रवाई चिन्हांकित करके कार्रवाई करेंगे।
सर, किस तरह के कौन-कौन से बस के कितने किराए को कंट्रोल किया गया और किस किस तरह से कितना मतलब एग्जिट किराया वो आया है सामने कि इतना ही वसूलना है, इतना ही लेना है दाम?
किराया सूची चस्पा किया गया है, आपको सामने मिल जाएगा, उसको आप ले लीजिएगा। और जो सभी गाड़ियों का जैसे वीडियो कोच है, एसी बस है, स्लीपर है, सभी गाड़ियों का अलग-अलग निर्धारण करके किराए दर निर्धारित किया गया है।
छोटे बच्चों और जो 80 साल से प्लस के बुज़ुर्ग हैं उनके लिए भी एक निर्देश जारी किया गया है कि उनके लिए क्या निर्देश है सर?
छोटे बच्चों का तीन साल से कम उम्र के बच्चों का तो टिकट नहीं लगता है, ना किराया लगता है। और अस्सी वर्ष से ऊपर वाले और जो विकलांग हैं, जो हमारे विभाग से उनको समाज कल्याण के विभाग से जब पत्र आता है तो अस्सी परसेंट ज़्यादा विकलांग लोगों को भी मतलब कि हम लोग पास देते हैं और उनके साथ एक सह, सह यात्री जो है यात्रा कर सकते हैं निःशुल्क।
जी। सर, लगभग कितने ज़िले में बस संचालित हो रहे हैं और कि, कितने सारे बसों में जो रेट जारी हुआ है लिस्ट वो चस्पा किया जाएगा?
ज़िले का क्या है, इसमें प्रदेश के सभी जिला मुख्यालय या तो आरटीओ डीटीओ हो गए, सभी जिलों के लिए ये लागू होता है और सभी जिलों में इसमें कार्रवाई किराया सूची लगाने का निर्देशित किया गया है और, और किराया सूची लगाया जा रहा है।
जिस तरह का जो सूची जारी किया गया है कि जो जनता थी वो काफ़ी परेशान थी कि बस वाले बहुत बार मन मन मनचाही वसूल करते थे किराया, तो अब जनता के बीच ये चीज़ आई है जो मैसेज राज्य सरकार द्वारा, कितना प्रभाव पड़ेगा?
जो जनता जागरूक है वो तो पहले से जानकारी रखते थे, परंतु जिस तरह से शेड्यूल उनके पास मिल जाता है बस स्टैंड में और गाड़ियों में रहता है, तो उसके अनुसार वो अपना किराया दर से ज़्यादा लेने पर वो विरोध अपना लगा दर्ज कर सकते हैं।
जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने देखा कि राज्य शासन द्वारा जो भी निर्देश जारी किया गया है कि ज़िले में तमाम जितने भी बस संचालित होते हैं वहाँ पर जाकर जो बस वाली जगह है और जो बस स्टैंड है और तमाम जितने बस है वहाँ पर रेट चस्पा किया जाएगा और उसी के अनुसार बस चालक को किराया लेना है। अगर वो उससे अधिक लेता है और उससे जाके अतिरिक्त आपसे दर वसूलता है तो आप उसके उसके नाम से कार्रवाई भी कर सकते हैं और लगातार जो durg जिले के तमाम जितने भी जिम्मेदार लोग हैं वो लगातार इस पे कार्रवाई भी कर रहे हैं और जा जाकर तमाम जितनी भी बस है वहाँ पर रेट लिस्ट भी चस्पा कर रहे हैं। बाकी इसमें आगे क्या कुछ अपडेट रहेगा हम लगातार आपको दिखाते रहेंगे। बने रहिए KPnews के साथ। शुक्रिया।